तो यह स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में तो यह आज की वीडियो में मैं आपको वन अव दे बेस्ट मी यूए 11 का एक थीम दिखाने वाला हूं जो फुली सपोर्ट करता है मी यूए 11 को तो यह अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजेगा तो अगर आपको ये वोल पेपर पसंद है तो मैंने अपने टेलिग्राम ग्रूप में इसे दे दिया है यानकी सेंड कर दिया है आपको टेलिग्राम ग्रूप का लिंक डिस पर अगर आप अपने डिवाINE को चार्जिंग में लगाते हैं तो आपको कुछ इस परकार का जो है वो चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिलता है मैंने पहले कभी नहीं देखा उसके बाद अन्लॉक करने के बाद डिवाईस को आपको कुछ इस परकार के on screen buttons देखने को मिल जाते हैं और आपको यहां पर यह clock मिल जाती है और इसके जो icons है वो भी काफी अच्छे है और आप यहां पर देख सकते हैं थोड़े बोते animation भी आपको यहां पर देते हैं तो यह one of the best मेरे को यह theme लगा तो अगर बात करें यहां पर notification panel की तो आपको support करता है dark mode को आपको कोई भी problem नहीं आएगी और जो volume control है वो भी थोड़े से redesign किये गए हैं तो यह बात करें यहां पर आपको मैं दिखा देता हूं phone dialer तो यहां पर आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत changes phone dialer में भी आपको देखने को मिलेंगी और settings दोस्तों काफी बहतरी हो जाती है तो यह मेरे हिसाब से आपको यह थीम एक बार जरूर ट्राइ करना चाहिए बहुती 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 थीम है और अगर आप on screen gestures use करते हैं तो वहां पर भी आपको नया animation देखने को मिलेंगा यानिकी जो back gestures है इनका color and जो design है वो थोड़ा सा change हो जाता है और यही नहीं अगर आपका device boot animation को support करता है यानि कि Redmi Note 7 Pro हो गया Redmi Note 8 जो device ऐसे हैं तो आपको बहुती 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 यहां पर एक boot animation देखने को मिलेगा तो यह one of the best boot animation है मैंने आज तक ऐसा boot animation नहीं देखा तो यह one of the best है इस theme को एक बार ज़रूर तो यह यह सारी information थी यहां पर इस theme के बारे में तो आज के लिए बस इतना ही